Hello students, myself Hit Abhilashi Sharma on my channel JANKARIHITT। एक बार फिर आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे about very important topic of economics, that is national income. राष्ट्रीय आय क्या है उसके कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बात बात करेंगे, जिसमें जैसे Gross और Net में डिफरेंस क्या होता है, डोमेस्टिक और नेशनल, मार्केट प्राइस और फैक्टर प्राइस, डोमेस्टिक टेरिटरी और normal residents of a country. इन सबको समझने के साथ ही हम बात करेंगे aggregates relates to a national income. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। आओ बात करते हैं इन सभी टॉपिक्स के बारे में, पर उससे पहले आप सबके लिए एक alert, see the complete video to get maximum and complete content and see the video on full screen and try to use headphone or earphone. Yes, बात को समझना है तो पूरी वीडियो देखें। दूसरा, ईयरफोन यूज करें, full screen करके देखें अपने डिवाइस की जो भी आप यूज कर रहे हो, तो आप complete कंटेंट को ले पाएंगे जो मैं समझाना चाहता हूं आज के इस वीडियो। कुछ इंपॉर्टेंट बातें, क्योंकि मैं बात करूंगा as a medium of instruction English और Hindi में। कुछ शब्द हैं जो बार-बार एक दूसरे के साथ आएंगे। Gross है शब्द जिसको Hindi में क्या कहेंगे हम, बार-बार जब यूज करेंगे कुल, या वर्ड यूज करते हैं सकल, Net शुद्ध, नेशनल राष्ट्रीय, डोमेस्टिक घरेलू, मार्केट प्राइस बाजार मूल्य या बाजार कीमत, factor cost साधन लागत, प्रोडक्ट उत्पाद। इसके साथ ही कुछ और शब्द हैं, ये टर्म्स हैं जो टर्मिनोलॉजी बार-बार यूज होगी। डेप्रिसिएशन मूल्य ह्रास या जिसको घिसावट भी कहते हैं, इनडायरेक्ट टैक्स अप्रत्यक्ष कर, सब्सिडी को सब्सिडी ही वर्ड यूज करते हैं, net indirect tax शुद्ध अप्रत्यक्ष कर, net factor income from abroad विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय। इन सभी टर्म्स को हमें ध्यान में रखना होगा, किस लैंग्वेज में किसको क्या कहते हैं। इसके बाद बात करते हैं आज का जो टॉपिक National income क्या है। यस, National income और net national product is the monetary value of all final goods and services produced in an economy during a year, including net factor income received from abroad. किसी देश की राष्ट्रीय आय का मतलब क्या होता है? किसी देश में जो अंतिम वस्तुओं और सेवाएं जो पैदा की गई हैं एक निश्चित समय के दौरान, उनकी मॉनेटरी वैल्यू, मौद्रिक कीमत क्या है, जिसमें विदेशों से प्राप्त जो साधन आय है उसको भी शामिल करते हैं। तो जब National income की बात होती है, the three important measures to calculate national income of a country, तीन हैं भी ढंग जिससे National income की बात करेंगे हम, जो नेक्स्ट वीडियो है इसी चैनल पर उसमें।
किसी भी ढंग से आप National income तीनों में से किसी ढंग से कैलकुलेट करें, you will got the same amount of national income. The sum of the value of all final goods and services produced under product method, the sum of the all incomes occurring to the factors of production, that is rent, interest, profit and wages under income method, the sum of consumers expenditure, net investment and government expenditure on goods and services under expenditure method. मतलब क्या है, इसकी बात को हम साधारण शब्दों में समझने की कोशिश करें। राष्ट्रीय आय को आपको पता चल गया, किसी एक वित्तीय वर्ष के दौरान, एक निश्चित समय के दौरान किसी अर्थव्यवस्था में जो वस्तुएं उत्पादित की जाती हैं, जो सेवाओं की जो मौद्रिक कीमत होती है, उन सभी के साथ जो विदेशों से साधनाएं प्राप्त होती है, उन सभी को मिला के जो एग्रीगेट बनता है, जो टोटल बनता है, उसको हम राष्ट्रीय आय कहते हैं। राष्ट्रीय आय के बारे में जो उन्हें मैंने बात की भी, इसके कैलकुलेट तीन मेथड हैं, वो आपको मैं बता देता हूं वो क्या क्या है। एक तो है उसमें से जिसके बारे में जानना बड़ा जरूरी है कि जब राष्ट्रीय आय की गणना करनी हो तो एक तो हम production मेथड यूज करें जो कॉस्ट ऑफ production से रिलेटेड है, उत्पादन के चारों साधनों पर कितनी लागत आई। दूसरा, किसी देश में रहने वाले लोग कितना खर्च करते हैं अंडर एक्सपेंडिचर मेथड, और जो फैक्टर ऑफ production है उनकी इनकम कितनी है अंडर इनकम मेथड। इस ढंग से प्रोडक्ट मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड और इनकम मेथड हम किसी भी ढंग से राष्ट्रीय आय की गणना कर सकते हैं। ये सारा डिटेल इन मेथड्स के बारे में अगली वीडियो में इस चैनल पर क्लियर किया गया है। अब कुछ बेसिक कंटेंट्स की बात करते हैं जो National income के कंटेंट को डिटेल में समझने के लिए बहुत जरूरी है। That is domestic territory of a country. किसी देश का घरेलू क्षेत्र किसे कहते हैं? Domestic territory in common language, a domestic territory of a nation means a political territory of a nation. In economics, it refers to the economic territory, which refers to the geographical territory administered by a government within which person, goods and capital circulate freely. जब हम साधारण बात भाषा में बात करें घरेलू क्षेत्र के बारे में किसी राष्ट्र के, तो उस देश का जो राजनीतिक नक्शा होता है ना भी, उस सारे नक्शे के अंदर जो एरिया उसको हम डोमेस्टिक टेरिटरी या घरेलू क्षेत्र कहते हैं। पर इकोनॉमिक्स में हम इकोनॉमिक टेरिटरी है जहां पर आर्थिक गतिविधियां होती हैं, उस सारे एरिया को उस देश के as a domestic territory of country मानेंगे, क्योंकि हम इकोनॉमिक्स में National income के कंसेप्ट की बात कर रहे हैं, जहां पर भी डोमेस्टिक टेरिटरी के अंदर उस सारे एरिया में जहां पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं, आर्थिक क्रियाएं होती हैं, कैपिटल सर्कुलेट होती है, पर्सन और गुड्स की production होती है, यहाँ पर सारी टाइप की इकोनॉमिक एक्टिविटीज होती हैं, सभी टाइप की, उस सारे एरिया को हम डोमेस्टिक टेरिटरी कहते हैं। ये ध्यान रखना होगा हमें।
तो इसमें एक बात और ध्यान रखो कि जैसे मैं एक बात बताऊं आपको, डोमेस्टिक टेरिटरी में एक बात और ध्यान रखना कि जैसे देश के जो सीमाएं हैं उसके साथ कुछ एरिया जो इंटरनेशनल समुंदर का एरिया है, जहां पर सागर है, जहां पर देश की पोर्ट्स बनी हुई है, बंदरगाह है, वहां के कुछ एरिया देश की इकोनॉमिक एरिया से रिलेटेड होता है, वो भी डोमेस्टिक टेरिटरी का हिस्सा होता है। ये ध्यान रखना होगा। इसलिए मेन कंटेंट हमने क्या रखना है दिमाग में कि जहां जहां भी देश की आर्थिक गतिविधियां चलती हैं वो सारा एरिया डोमेस्टिक टेरिटरी में हम शामिल करेंगे जो देश के अंदर है। नेक्स्ट है normal residents of a country. किसी देश के नॉर्मल रेजिडेंट्स या साधारण या सामान्य निवासी किसे कहते हैं, साधारण नागरिक किसको मानते हैं National income के पॉइंट ऑफ व्यू से। A resident is said to be a person or institution who ordinarily resides in a country and whose center of economic industry lies in that country. He is called a normal resident since he normally lives in the country of his economic interest. The period of stay should be at least one year or more. मतलब क्या है, इसको हम समझने की कोशिश करते हैं। रेजिडेंट्स या सामान्य नागरिक किसी उस व्यक्ति या संस्था को कहते हैं जो किसी देश के अंदर हो, साधारण रूप से वहां पर रहते हो और उनके इकोनॉमिक इंटरेस्ट का जो सेंटर है वही देश हो जहां पर उनकी आर्थिक गतिविधियां चल रही हैं, उनका आर्थिक गतिविधियों का सेंटर पॉइंट वहीं पर हो, उनका जो आर्थिक हित है जिस देश में हो। इसके अलावा नॉर्मल रेजिडेंट्स जो किसी देश में रहते हैं जिनका इकोनॉमिक इंटरेस्ट वहां पर है वो भी normal residents of the country होते हैं। एक बड़ी कंडीशन ये है कि उनका रहने का टाइम एक साल या उससे ज्यादा होना चाहिए उस एरिया में, उस देश में, एक वर्ष या उससे ज्यादा। ये ध्यान रखना होगा, ये कंडीशंस है नॉर्मल रेजिडेंट्स के लिए। तो बात करते हैं हम किसी देश के सामान्य निवासी, जो मैंने आपको बताया कि कौन कौन से होते हैं, दिमाग में रखना इसको कि एक वर्ष की कंडीशन का होना बड़ा जरूरी। तो दूसरा बेसिक कॉन्सेप्ट जिसकी हम बात करेंगे, Gross वर्सेस Net, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, ध्यान रखना। Gross कहते हैं हम सकल या कुल, Net कहते हैं शुद्ध। Gross को जी के साथ लिखेंगे, Net को एन के साथ, ध्यान रखना जब हम एग्रीगेट कॉन्सेप्ट्स करेंगे। The national for the national income purpose, gross and net are very wider and important concepts. From production point of view, depreciation is very important. Depreciation is known as consumption of fixed capital or assets like machinery, building. So the only difference between gross and net is of depreciation. ध्यान रखो मेरी बात, किसी देश की राष्ट्रीय आय में Gross और Net बहुत इंपॉर्टेंट पहलू हैं भाई।
और production में जहां पर उत्पादन गतिविधियां होती हैं किसी देश में, वहां पर डेप्रिसिएशन बड़ी इंपॉर्टेंट है। डेप्रिसिएशन जिसको हम घिसावट या हरास हरास कहते हैं। होता क्या है, जो फिक्स्ड कैपिटल या एसेट्स होती हैं, जैसे मशीनरी है, बिल्डिंग है, जहां पर production की क्रियाएं चल रही हैं, उत्पादन प्रक्रिया, वहां उनकी समय के साथ उनकी वैल्यू में कमी आ जाती है अभी, या तो उसका मॉडल पुराना हो जाए। कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स बेटर जानते होंगे कि फिक्स एसेट्स की वैल्यू कम हो जाती है, जैसे बिल्डिंग, मशीनरी वगैरह टाइम के साथ यूज करने के कारण, एक्सीडेंट के कारण। तो Gross और Net के बीच में जो डेप्रिसिएशन है, बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है production के अंदर पर। जब Net हमें पता है तो उसमें जैसे मैंने यहां पर दिखाया, ध्यान से देखो, Net प्रोडक्ट या Net जो शुद्ध उत्पाद है उसकी वैल्यू हमें पता है, उसमें डेप्रिसिएशन ऐड कर दो तो Gross प्रोडक्ट की वैल्यू आ जाएगी। अगर हमें Gross प्रोडक्ट की वैल्यू पता है तो उसमें से डेप्रिसिएशन माइनस कर दो तो Net की वैल्यू आ जाएगी। तो याद रखना, हम कोई भी प्रोडक्ट पता करें, डोमेस्टिक या नेशनल, मार्केट प्राइस पे या factor cost पे, जैसे आने वाले टाइम में करेंगे, Gross और Net के बीच में जब भी डिफरेंशिएट करना है तो हम डेप्रिसिएशन के आधार पर करेंगे, ये ध्यान रखना। Gross में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दो तो Net आ जाता है, Net में डेप्रिसिएशन ऐड कर दो तो Gross वैल्यू आ जाएगी। Gross मीन्स सकल, Net मीन्स शुद्ध। तो ये बात हमेशा ध्यान रखना, Gross को हम Hindi टर्मिनोलॉजी में सकल कहते हैं और Net को Hindi टर्म्स में शुद्ध कहते हैं। और जो मूल्य ह्रास वर्ड यूज हुआ है ये डेप्रिसिएशन के लिए है। तो सकल उत्पाद कैसे आएगा, जिसको मैं Gross का शुद्ध उत्पाद में मूल्य ह्रास मतलब डेप्रिसिएशन ऐड कर दी, और शुद्ध उत्पाद की वैल्यू कैसी आएगी, सकल उत्पाद मतलब Gross प्रोडक्ट में डेप्रिसिएशन या मूल्य ह्रास की वैल्यू हमने क्या कर दी, माइनस कर दी। नेक्स्ट टॉपिक है domestic versus national. Domestic and national are very important concept for national income. ये भी बड़े इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है अभी। जब भी हम एग्रीगेट कॉन्सेप्ट्स की बात करेंगे तो डोमेस्टिक और नेशनल बड़े इंपॉर्टेंट पहलू हैं। डोमेस्टिक और national, domestic relates with the geographical territory of a country, national relates to the normal residents of a country. दोनों मैं आपको समझा चुका हूं। डोमेस्टिक जिसे हम घरेलू कह रहे हैं, किसी देश की जो ज्योग्राफिकल टेरिटरी है उससे संबंधित है, जो भौगोलिक क्षेत्र है देश का, जैसे हमारे देश का नक्शा है। और जो नेशनल कॉन्सेप्ट आएगा National income के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसमें हम शामिल करते हैं देश के normal residents, जो साधारण नागरिक हैं, उनके आर्थिक हित जहां पर जुड़े होते हैं किसी व्यक्ति के या संस्था के, वो सारे normal residents हैं from economic point of view.
सो, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। दोनों में फर्क क्या पड़ता है? दोनों जैसे Gross और Net के बीच में जो सेंटर पॉइंट था जिसका हमने ध्यान रखना था डेप्रिसिएशन, यहाँ पर हमें ध्यान रखना है डोमेस्टिक और नेशनल में जो सेंटर पॉइंट है या major difference between both is net factor income from abroad, विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय, ये ध्यान रखना। डोमेस्टिक देश के अंदर जो पैदा हुआ, अब हमने राष्ट्रीय पता करना है, तो जब हम नेशनल लेवल की बात करेंगे उसमें बाहर के साधनों की आय भी तो होती है, तो ये बहुत बड़ा डिफरेंस है दोनों के बीच में, net factor income from abroad. Domestic और नेशनल की जब कैलकुलेशन करनी है कभी, डोमेस्टिक प्रोडक्ट मान लो हमने पता करना है, घरेलू उत्पाद कितना हुआ, हमें नेशनल पता है, तो नेशनल प्रोडक्ट में से net factor income from abroad विदेशों से प्राप्त शुद्ध साधन आय को क्या कर देंगे, माइनस। अगर हमें डोमेस्टिक पता है, हमने नेशनल पता करनी है, तो डोमेस्टिक मतलब है देश के अंदर, उसमें जो विदेशों से प्राप्त आया वो भी तो नेशनल प्रोडक्ट का हिस्सा है, वो ऐड कर देंगे तो नेशनल प्रोडक्ट आ जाएगा। ये ध्यान रखना, डोमेस्टिक और नेशनल, डी डोमेस्टिक को डी से लिखेंगे, नेशनल को एन के साथ। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है हमारे पास, इसमें ध्यान रखना जो डोमेस्टिक है इसको हम हिंदी टर्मिनोलॉजी में घरेलू उत्पाद कहते हैं, ये मैं आपको पहले बता चुका हूं। नेशनल राष्ट्रीय उत्पाद होता है, राष्ट्रीय उत्पाद में से विदेशों से शुद्ध कारक आए या साधन आया है जो माइनस कर देंगे तो घरेलू आ जाएगा। अगर विदेशों से शुद्ध घरेलू उत्पाद जो है उसमें हम घरेलू जो घरेलू उत्पाद है उसमें अगर हम राष्ट्रीय आय, इसमें थोड़ा ध्यान रखना, यहाँ पर राष्ट्रीय उत्पाद की कैलकुलेशन करनी है तो यहाँ पर ये वैल्यू विदेशों से नहीं है, ये घरेलू उत्पाद है सिर्फ। घरेलू उत्पाद में शुद्ध कारक आय हम क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, साधन आय जो है। नेक्स्ट है मार्केट प्राइस और factor cost. मार्केट प्राइस को MP के साथ शो करेंगे, factor cost को FC के साथ। National income and its aggregates are measured in MP और FC। जब भी हम इसके aggregates की बात करेंगे उसमें जितने भी aggregates हैं अलग अलग जो वैल्यू निकालते हैं वो जो तो मार्केट प्राइस पे है या factor cost पे। दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या है ये हमें समझना होगा। जो factor cost है वो वस्तुओं की production कॉस्ट है, जो उसको उत्पादित करने वाले चारों साधन है ना, land, labour, capital and entrepreneur, उनको मिला के जो कॉस्ट बनती है वो साधन लागत या factor cost है। जब वस्तु तैयार हो जाती है, जैसे ही किसी production यूनिट से या फैक्ट्री से बाहर निकली तो सरकार ने उस पर टैक्स लगा दिए। जब उसमें टैक्स ऐड हो जाते हैं, net indirect tax ऐड हो जाते हैं, तो वही प्राइस जो कॉस्ट factor cost था वो मार्केट प्राइस बन जाता है। तो दोनों में बेसिक डिफरेंस क्या हो गया, net indirect tax का, ये रखना। मार्केट प्राइस मान लो हमें पता करना है, factor cost हमें पता है, तो उसमें net indirect tax ऐड कर देंगे। एनआईटी जिसको मैंने लिखा है, net indirect tax आएंगे कैसे, या तो डायरेक्टली दिए होंगे एग्जाम में, जब बुक्स में हम कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो कैसे निकालना है, नहीं दिया हो तो इनडायरेक्ट टैक्सेस में से subsidies माइनस कर देंगे। सरकार अगर इंडस्ट्री पे, production यूनिट्स पे बहुत से tax लगाती है तो बहुत सी subsidies भी देती है, छोड़ दे देती है अभी production प्रोसेस पे इंडस्ट्री को उत्साहित करने के लिए। तो net indirect tax आएंगे, इनडायरेक्ट tax में से सब्सिडी माइनस करके। अगर हमने factor cost निकालनी है, मान लो हमें मार्केट प्राइस पता है, तो मार्केट प्राइस में से net indirect tax माइनस कर देंगे। तो दोनों के बीच में जो सेंटर डिफरेंस का कारण बना वो है net indirect tax. Clear? तो aggregate relates to national income. आपको एक मैंने बात बता दूं, जितने भी aggregates हैं अलग अलग जो हम संयोग प्राप्त करेंगे, अलग अलग टाइप के कॉन्सेप्ट्स निकालेंगे national income से रिलेटेड, वो हम दो ही प्राइसेस पे निकालते हैं, या तो मार्केट प्राइस पे या factor cost पे। पर है सिर्फ चार ही, gross domestic product GDP, net domestic product NDP, gross national product GNP, net national product NNP। ये इसका एब्रीवेटेड रूप है। ये चारों के चारों एट मार्केट प्राइस। फिर चारों के चारों हम जो निकालेंगे वो factor cost पे भी निकाल सकते हैं। मेरी बात ध्यान से सुनो। अब यहां पर जब भी किसी एग्रीगेट को एब्रीवेटेड रूप में छोटे शब्द में लिखेंगे, जैसे GDP लिखा है Gross डोमेस्टिक प्रोडक्ट को, तो उसका फर्स्ट जी और एन है ना, ये Gross या Net है, ये ध्यान रखना। सारे के सारे जी और एन जो फर्स्ट अल्फाबेट है ये Gross या Net के लिए। जब सेंटर की बात करें इन सब में, जैसे यहां पर डी है, ये सारे डी और एन है चारों के चार में। मार्केट प्राइस की बात करें या factor cost में, डी और एन है ये डोमेस्टिक और नेशनल होते हैं। पी सब में जो है ये production के लिए या प्रोडक्ट के लिए। क्लियर? अब अगर हमें ये बातें पता है, MP मार्केट प्राइस है, FC क्या है, factor cost. अब इन सब aggregates की कैलकुलेशन करनी बड़ी आसान है अगर हम ये छह पहलुओं को ध्यान रखें। जी और एन के बीच में बेसिक डिफरेंस depreciation का, जी में से Gross में से depreciation माइनस कर दो तो Net आ जाएगी शुद्ध। एन वर्सेस डी का मतलब नेशनल और डोमेस्टिक, इन दोनों में डिफरेंस किसका होता है, net factor income from abroad का। डोमेस्टिक मतलब घरेलू में अगर विदेशों से प्राप्त साधना ऐड कर देंगे तो राष्ट्रीय मतलब नेशनल आ जाएगी एन। MP और factor cost में जो बेसिक डिफरेंस है वो net indirect tax का है। अगर मार्केट प्राइस में से net indirect tax माइनस कर दे तो factor cost आ जाएगी, अगर factor cost में net indirect tax ऐड कर दे तो मार्केट प्राइस आ जाएगा। ये बातें कीप इन माइंड, इनको ध्यान रखो भी, इनको पकड़ लो, आगे बड़ा आसान रास्ता है।
तो इस ढंग से हमें आठ तरह के aggregates निकाल सकते हैं। एक बात मैं और बता दूं, जो आठों के आठ एग्रीगेट हैं उन सभी को सात ढंग से निकाल सकते हैं। अभी बड़ा आसान सा काम है। हमें जी और डी, डी और एन, मार्केट प्राइस और factor cost, इनके डिफरेंस को ध्यान रखना होगा बस, क्योंकि एक निकालते हैं तो किसी भी सात के साथ निकाल सकते हैं जो बाकी सात है। अब बात करते हैं GDP एट मार्केट प्राइस। मान लो हमने मार्केट प्राइस पे फर्स्ट टाइम GDP निकालना है, Gross डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो जितनी क्वांटिटी प्रोड्यूस की और जो उसका मार्केट प्राइस पर यूनिट है उनको मल्टीप्लाई कर देंगे तो अपने आप हमारी GDP आ जाएगी जो घरेलू उत्पाद हो रहा है। मान लो अब हमें GDP पता लग गई मार्केट प्राइस पे, हमने NDP निकालनी है। ध्यान से एक को समझ लो, बाकी बड़ा आसान है। हमें सिर्फ इसमें देखना क्या होता है, DP at MP, DP at MP दोनों में फर्क किसका है, जी और एन का। जी और एन जो फर्स्ट अल्फाबेट है ये Gross और Net है। Gross और Net में डिफरेंस किसका होता है, डेप्रिसिएशन का। हमने Net निकालना है, Gross पता है, तो Gross में से डेप्रिसिएशन माइनस कर देंगे, Net आ जाएगी। मान लो हमें Net पता हो, Gross निकालनी हो, GDP एट मार्केट प्राइस पता करना है, NDP एट मार्केट प्राइस पता है, तो उसमें क्या कर देंगे, डेप्रिसिएशन ऐड कर देंगे। नेक्स्ट है इसके साथ GNP एट मार्केट प्राइस। मान लो हमें GDP एट मार्केट प्राइस पता है, ठीक, घरेलू उत्पाद पता है मार्केट प्राइस पे, निकालना हमने GNP है। अब ध्यान देखो दोनों में फर्क किसका है, सिर्फ ये डी और एन का जो सेंटर में है, यहाँ पे डी और एन, एन नेशनल है, डी डोमेस्टिक है, घरेलू और राष्ट्रीय है। दोनों में फर्क क्या होता है, मैंने आपको बताया था डी और एन में net factor income from abroad, जो विदेशों से आमदन आई। अब अगर घरेलू घरेलू उत्पाद में हम विदेशों से प्राप्त आय को जोड़ देंगे तो नेशनल आ जाएगी। अगर हमें नेशनल पता हो, हमने GDP निकालना है, डी पता करना है मतलब डोमेस्टिक घरेलू क्या है, तो net factor income from abroad minus कर देंगे। इसी तरह से NNP है, net national product at market price. मान लो हमने NNP एट मार्केट प्राइस पता करनी है, हमें पता ये है वैल्यू एग्जाम में दी हुई है GNP एट मार्केट प्राइस, तो हमें इनका डिफरेंस देखना है, किस में फर्क है, एन और एन, पी और पी सेम है, जस्ट फर्स्ट जो जी और एन है ये डिफरेंस है। जी और एन Gross और Net के, इनमें डिफरेंस किसका होता है, डेप्रिसिएशन का। Gross में से डेप्रिसिएशन माइनस करो तो Net आ गई, अगर Net में डेप्रिसिएशन ऐड कर दो तो Gross आ जाएगी। समझ लगा? जो हम NNP और GNP निकाल रहे हैं, एक बात और ध्यान रखो, इसको हम सिर्फ ऐसे नहीं निकाल सकते, हम NDP और NNP से भी निकाल सकते हैं। डिपेंड करेगा कि हमें एग्जाम में दिया हुआ क्या होता है। जैसे यहाँ पे NDP एट मार्केट प्राइस है, हमने निकालना NNP एट मार्केट प्राइस है, इसको ध्यान से देखो, इसमें फर्क किसका है, नेशनल और डोमेस्टिक का। डोमेस्टिक में अगर हम विदेशों से प्राप्त साधना ऐड कर देंगे तो नेशनल आ जाएगी।
तो देखो हमारे पास नेशनल आ गई, क्योंकि डोमेस्टिक और नेशनल में फर्क सिर्फ net factor income from abroad का होता है। इसी तरह से मान लो हमने NDP निकालनी है और NNP की वैल्यू हमें पता है एट मार्केट प्राइस, दोनों में डिफरेंस किसका है, वही एन और डी का। नेशनल्स में से विदेशों की जो आय है वो माइनस कर दे तो घरेलू मतलब डोमेस्टिक आ जाएगी। समझ लगा, मेन डिफरेंस डी और एन का है, डोमेस्टिक और नेशनल। इसी तरह से GDP at factor cost, साधन लागत, हमने ये पता करनी है। मान लो हमें GDP एट मार्केट प्राइस पता है, एग्जाम में दी हुई है, gross domestic product at market price, हमने निकालनी है GDP at factor cost, gross domestic product at, इसको पढ़ने का ढंग होता है जी ऐसे, GDP एट FC का मतलब gross domestic product at factor cost, सकल घरेलू उत्पाद किस पर, साधन लागत पर। तो कैसे करेंगे, हमें देखना है दोनों में डिफरेंस करके, फर्क किसका है, एफसी और MP का। मार्केट प्राइस और factor cost में डिफरेंस किसका होता है, सिर्फ net indirect tax का। मार्केट प्राइस में से अगर हम net indirect tax निकाल दे तो factor cost आ जाती है, और अगर factor cost में net indirect tax ऐड कर दे तो मार्केट प्राइस आ जाता है। आगे है NDP at factor cost, मान लो हमने ये निकालना है, पता हमें GDP at factor cost है, हमें इनकी तुलना होती है अभी करनी, ध्यान रखो मैं फिर से समझा रहा हूं, एक को पकड़ के समझा रहा हूं, बाकी सारे ऐसे ही होते हैं। इसमें देखो ये वैल्यू हमें पता है, ये मान लो हमने निकालनी है, एग्जाम में ऐसे दिया हुआ है, तो दोनों में ये देखो DP at FC, DP at FC ये तो सेम है, फर्क किसका है, जी और एन का। एन जब फर्स्ट अल्फाबेट है ये नेट है, जी क्या है Gross, Gross और नेट में फर्क किसका होता है, डेप्रिसिएशन का। अगर Gross में से डेप्रिसिएशन माइनस कर दो तो नेट आ जाएगी, क्लियर। अगर नेट में डेप्रिसिएशन ऐड कर दो तो क्या आ जाएगी, Gross आ जाएगी। अब मान लो NDP एट FC हमने GDP से निकाल ली, NDP एट FC जरूरी नहीं हमने GDP से निकालनी है, ये डिपेंड करेगा एग्जाम में क्या दिया है। मान लो हमें NDP एट मार्केट प्राइस दिया है, तो फर्क क्या है एफसी और MP का, मार्केट प्राइस और factor cost में फर्क किसका होता है, net indirect tax का, वो माइनस कर दिया। इसी तरह से GDP एट FC हमने निकालना है, दिया हुआ क्या है NDP एट FC, फर्क क्या है जी और एन का, जी और एन में डिफरेंस क्या होता है डेप्रिसिएशन का, नेट में डेप्रिसिएशन ऐड की Gross आ गई। इसी तरह से NDP at factor cost है, निकालना की है NDP at market price, market price और factor cost का फर्क है दोनों में, जो डिफरेंस क्या है, factor cost को हमने अगर मार्केट प्राइस बनाना है तो net indirect tax ऐड कर दिए। तो स्टूडेंट इस ढंग से हम किसी भी कॉन्सेप्ट को कैलकुलेट कर सकते हैं। और फाइनल की तरफ बढ़ते हैं हम, Gross नेशनल प्रोडक्ट और factor cost, जिसको GNP at factor cost और Gross National income कहते हैं। GNP at factor cost, मान लो हमें GDP at factor cost पता है, फर्क किसका है, नेशनल और डोमेस्टिक का, net factor income from और ऐड कर दी। मान लो हमें GNP एट MP पता है, निकालनी हमने GNP एट FC है, फर्क किसका है ध्यान से देखो, एफसी और MP का, net indirect tax माइनस कर दिए तो साधन लागत आ गई मार्केट प्राइस में से जब माइनस की। GNP एट मार्केट प्राइस पता करना है, मान लो हमें एफसी पता है तो net indirect tax ऐड कर दिए। समझ लगा?
अब फाइनली हम तरफ बढ़ते हैं जो आज का कॉन्सेप्ट था जहां से शुरू किया था, National income क्या है। अगर एग्जाम में National income आ जाए इसका मतलब वो पूछता है हमसे NNP at factor cost, ध्यान रखना net national product at factor cost. NNP at factor cost जो हमने सात ऊपर बात कर चुके हैं, सातों में से किसी के भी ढंग से निकाल सकते हैं, ढंग वही रखना पड़ेगा, उनको कंपेयर करके देखो क्या दिया हुआ है और क्या पता करना है। हमने NNP at FC निकालनी है, कुछ एग्जांपल मैं दे रहा हूं यहाँ पे। GNP at FC दी हुई है, फर्क क्या है जी और एन का, फर्स्ट जी और एन Gross और Net, वो किसका होता है डेप्रिसिएशन का, Gross में से डेप्रिसिएशन माइनस की Net आ गया। अब हमने NNP at FC फिर निकालनी है, बट इस बार मान लो NDP at FC दी हो एग्जाम में, तो फर्क किसका ध्यान से देखो, यहाँ डी है डोमेस्टिक, एन क्या है नेशनल, नेशनल बड़ा होता है ना क्योंकि इसमें विदेशों की आमदन ऐड हो जाती है, तो net factor income from abroad add कर दी। मान लो हमने NNP at FC निकालना है, दिया हुआ क्या NNP at MP, फर्क किसका है सिर्फ दोनों में, MP और FC का, factor cost कम होती है, तो मार्केट प्राइस में से जो इनडायरेक्ट टैक्स थे वो हमने net indirect tax माइनस कर दिए, तो साधन लागत आ गई। तो डियर स्टूडेंट्स इस ढंग से हम किसी को भी कर सकते हैं, ध्यान रखना। मेन हमने ध्यान क्या रखना है, National income जब पूछी हो, मान लो एग्जाम आ जाए कैलकुलेट National income, तो हमने NNP at FC करनी है। निकालते हैं, ध्यान हमने कहां देना है, जी और एन का, एन और डी का, MP और FC का। जी और एन में डिफरेंस होता है डेप्रिसिएशन का, एन और डी में डिफरेंस होता है net factor income from abroad का, MP और FC में डिफरेंस होता है net indirect tax का। क्लियर? तो students I think the whole concept is quite clear. जो हिस्सा क्लियर नहीं है वापस उस हिस्से में जाएं, दोबारा देखें जो छह चीजें मैंने बताई, Gross और Net, मार्केट प्राइस और factor cost, नेशनल और डोमेस्टिक, इनको पकड़ के चलो, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हैं। बहुत सी वीडियो ऑलरेडी इस चैनल पर हैं, बहुत सी और आती रहेंगी। एक बार फिर आपके साथ होऊंगा कुछ नई वीडियोस के साथ, तब तक देखते रहें। Thank you very much.